दोस्तों ये जो तस्वीर आपको नजर आ रही है आपने इन्हें कहीं न कहीं जुरूर देखा होगा इनका नाम है जरीफ बाबा, सूफी बाबा, अब से करीब 4-5 साल पहले ये अफगानिस्तान से हिंदुस्तान आये थे, कुछ लोग इन्हें मुस्लिम धर्म गुरु बतात ये थे एक सूफी बाबा और 5 जुलाई 2022 में नासिक के येवला में चार हत्यारों ने इन्हें सर में गोली मार के इनकी हत्या कर दिया, इनका कतल कर दिया, यहाँ पे होती है करोमलो जिस रूफ, कि इनका कतल क्यों हुआ, इसके पीछे भी बहुत सारे कारण निकल के आए है खबरों से बहुत सारी बात निकल के आई है, कुछ लोगों का कहना है, कुछ लोगों ने कहा है, कि इनका कतल कनहिया लाल के कतल के बदले हुआ है, कुछ लोगों का कहना है, इनका कतल जमीन के बदले हुआ है, कुछ लोगों का कहना है, कि इन्हें इनके डराईवर ने मारा है आखिर सच क्या है कनहिया लाल के बदले कतल या जमीन के बदले जमीन के बदले कतल है तो वो क्यों है तो लोगों का जवाब आया है कि बाबा अफ़गानिस्तान से तालुक रखते थे इसलिए हिंदुस्तान में वो अपने नाम से जमीन नहीं खरीदी सकते थे तो इन्हों ने कुछ लोगों के नाम पे जमीन खरीदी थी उन लोगों ने इनका कतल किया है यह लोगों का कहना है इसमें अब तक मेरा कोई रोल नहीं अब यह क्रोमलोजी क्या है क्या कनहिया लाल के बदले कतल है या जमीन के बदले या इन्हें के डराइवर ने मारा है मारा है तो क्यों मारा है तो इसका जवाब है कि अब तक इसका कोई जवाब नहीं आया है पुलिस की तरफ से, सरकार की तरफ से, नियायले की तरफ से, अब्दालत की तरफ से, इसका कोई जवाब नहीं आया है जैसे ही जवाब आजाएगा, वो भी आपके साथ सेयर होगा अब सवाल सुरू होता है, जरीब बाबा, यानि सूफी बाबा थे कोन? तो इन्हों ने जो अपनी जवाणी कहा है, मैं वो बता देता हूँ, इनका कहना है, मैं वली हूँ वली इन दा सैंस अव आवतार, के मैं खुदा काम में भगवान का एक आवतार हूँ, मैं वली हूँ इन्हें मुस्लिम लोग भी बहुत जारा मुहपत करते थे एक बात मैं यहां बता दूँ तमाम मुस्लिम नहीं बस कुछ मुस्लिम बिल्कुल कम गिन्टी के मुस्लिम इन्हें बहुत जारा मुहपत करते थे और इन्हें हिंदु भी बहुत जारा मुहपत किया करते थे उनके तस्वीरे भी आपके साथ सेर हो रही होगी उनकी वीडियोज भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखे वीडियोज उनकी वीडियोज आप लोगों ने वीडियो देखा कि बाबा को हिंदोस्तान में कितनी मुहबबत मिली मुस्लिमों की तरफ से भी और नोन-मुस्लिम की तरफ से भी बाबा अब से चार-पास साल पहले हिंदोस्तान आये थे और तब से ही बाबा ने अपना एक कारिया शुरू किया अपना एक काम शुरू किया अब मुस्लिम समुदाय के इनके बारे में दो विचार है एक मुस्लिम समुदाय कहता है कि बाबा अल्लह के वली थे अवतार थे लाइक एज खौजा मुहिनुदीन चिस्ती जैसे ख्वाजा मुईनुदीन चिस्ती आये थे हिंदुस्तान ऐसे ही बाबा हिंदुस्तान आये है ये जैसे ख्वाजा मुईनुदीन थे ऐसे ही ख्वाजा जरीफ बाबा थे और दूसरे मुस्लिम समुदाय का कहना है कि ये आदमी जोटा है, ये आदमी जोट बोलता है, इस आदमी का इसलाम मजहब से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि जो जो इसके काम है, इसलाम मजहब ने उनकी कभी अजाज़त नहीं दी, इसलाम मजहब उनकी कोई अजाज़त नहीं देता, समुधाय का कहना है, इनका काम लोगों में गुमराही पैदा करना ये लोगों से कहा करते थे कि मेरे नाम का जाब करो मुझसे मदद मांगो लेकिन कुरान कहता है अल्लह कहता है कुरान में कि मेरे सिवा कोई मदद नहीं कर सकता मेरे सिवा कोई तुम्हें मुश्किल से नहीं निकाल सकता तो बाबा जो ये कलेम करते थे कि मिरे नाम का इज्याब करो मुझसे मदद मांगो इसलिए एक मुस्लिम समुदाई हमेशा से इंके खिलाप रहा है पहले से ही बहुत सारी वीडियो यूटूब पर अवलेबल है इंके खिलाप क्यों हुआ बाबा का खौन क्यों हुआ उस वीडियो में ये सब बाते बताऊंगा कि बाबा के बारे में हो और क्या क्या कहना था मुस्लिम समुदाई का या मुस्लिम समुदाओ का क्योंकि बाबा को मानने वादे दो मुस्लिम समुदाई है फिलाल मामला कुछ भी हो, इस तरहा का खून, इस तरहा का कतल एक आतनकवाद है, मारने वाला हिंदू हो या मुसल्मान, पुलिस जल्दी से जल्दी कारवाई करें, उन्हें गिरपतार करें और उन्हें सज्जा दे, दोस्तों मिलिकते हैं अगले वेडियो में तब तक आप नख्या लगे,